Ayodhya में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है। भगवान राम के मंदिर के प्रति लोग अपनी श्रद्धा निवेदित करते नजर आ रहे हैं। भगवान रामलला के भव्य मंदिर निर्माण के दरमियान लोग अपना समर्पण भगवान के प्रति कैसे कर सकें, इसको लेकर तरह-तरह के प्रयास करते हैं। भगवान रामलला के भव्य मंदिर की आधारशिला रखने खुद 5 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री मोदी Ayodhya पहुंचे, जहां उन्होंने रामलला के मंदिर की आधारशिला रखी। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के कार्यकर्ता गोपाल जी के मुताबिक मंदिर के गर्भगृह स्थल पर मोदी ने सोने के सिक्के से शुरुआत की थी, जिसके बाद अनेकों श्रद्धालुओं ने भगवान रामलला के गर्भगृह के नीचे अपनी श्रद्धा निवेदित की है। इस दरमियान तमाम धातु सोना, चांदी, हीरा, कीमती धातु भगवान रामलला के निर्माणाधीन मंदिर के गर्भगृह में डाली जा रही है। जानिए क्या कुछ कहा श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के कार्यकर्ता गोपाल जी और राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास।
एक महंत जी ने मुझे उस सिक्का को दिया था चार दिन पहले और विनती किया था गर्भगृह में जो पाइप है उसके अंदर डाल दीजिए। तो मैंने पूछा तो उन्होंने बताया हमारी श्रद्धा है कि भगवान जब विराजमान होंगे उसके नीचे हमारी सोना वहाँ रहे, ऐसी उनकी विनती थी। प्रधानमंत्री जी आए थे तब भी हमने सोने का सिक्का उनके हाथ से डलवाया था। ये पाइप में कई लोगों ने श्रद्धा से सोना और चांदी के सिक्के या छोटे-छोटे आभूषण उसमें डाले हैं। भारतीय परंपरा में अलग-अलग मंदिरों में जब प्राण प्रतिष्ठा होती है या भूमि पूजन होता है तब ऐसे धातुओं का विशेषता सोना, चांदी, हीरे, मोती ये सब रखते हैं। तो उसके भाव ये रहता है कि भगवान के नीचे हमारा कुछ न कुछ कमाया हुआ धन रहना चाहिए। भगवान को कोई धन नहीं दे सकता, समर्पण दे सकता है, इसलिए उनकी समर्पण था, उसको मैंने ऊपर से नीचे डाल दिया, वो सत्तर फीट नीचे चला गया।
वहाँ पर <clears throat> जो पाइप लगा है वहीं पर भगवान के विराजमान होने का सिंहासन बनेगा, वो गर्भगृह है। तो गर्भगृह में जहाँ पर वो पाइप लगा है वह है वहाँ, वहाँ से लगा ज़मीन से, जब से ये बनना शुरू हुआ है तब से लगा हुआ है। और वह एक प्रकार से इसलिए लगाया गया कि जब वो भगवान अस्थाई मंदिर ने तिरपाल में थे या ढांचा था तो उसी जगह पर भगवान राम विराजमान थे। इसे उसी जगह विराजमान होंगे जहाँ पर वो पाइप लगा हुआ है। और जहाँ तक सोने के सिक्का डालने का है, भक्तगण अपने आप को ये समझते हैं कि हम ऐसी कौन चीज़ वस्तु है जो भगवान को अर्पित कर दें। इस भावना उनकी होती है कि जो अमूल्य वस्तु है हमारे पास तो सोना एक प्रकार से मूल्यवान है, इसलिए सोने को भगवान राम के उस जहाँ पर वो विराजमान होंगे, उस पाइप में छोड़ा जाता है कि यहीं पर भगवान विराजमान होंगे। और यह जो हमारा सिक्का है, वो भगवान के इस सिंहासन पर रहेगा। इस, इसलिए जो हमारी भावना है, हमारी जो मांग है भगवान राम से, भगवान राम की जो भक्ति की मांग है, वो हमको प्राप्त होती रहेगी। और जो हमारे पास अमूल्य वस्तु है, उसको हम भगवान के उस सिंहासन में समर्पित करते हैं, जहाँ पर वो विराजमान होंगे। यह पवित्र भावनाएँ साधु संतों की और भक्तों की होती है, इसीलिए वो अमूल्य से अमूल्य वस्तुओं को भगवान के चरणों में, भगवान के सिंहासन में, भगवान के मंदिर में, भगवान के ऊपर जो चढ़ने वाला जो है वो शिखर, उस सब में उस सबको देते हैं। सब जगह लगता है, सोने के शिखर भी बन सकता है और जो भी वहाँ पर दिया जाता है वो अपने भावनाओं को अर्पित करने के लिए और अमूल्य वस्तुओं को भगवान के समर्पित करने के लिए, उनसे भक्ति प्राप्त करने के उद्देश्य से।